प्रिय दोस्तों, प्रभु यीशु मसीह के मधुर और सामर्थी नाम में आप सबों को मेरा प्रेम भरा नमस्कार। मैं आप सबों का Satya Vachan बाइबल अध्ययन श्रृंखला में एक बार फिर से स्वागत करता हूँ और यह भी आशा करता हूँ कि आप सब परमेश्वर पिता की दया से स्वस्थ और सुरक्षित हैं। दोस्तों, आज से हम लैव्यव्यवस्था की पुस्तक पर अपने अध्ययन को आरंभ करेंगे। लैव्यव्यवस्था की पुस्तक मूसा के द्वारा लिखी गई पांच पुस्तकों में अर्थात पंच ग्रंथ में से एक है और आज हम इस पुस्तक का परिचय प्राप्त करेंगे और इस बात को देखेंगे कि आज के संदर्भ में इसका क्या महत्व है। मित्रों, यह पुस्तक इब्रानी भाषा के शब्द वा एच राह के साथ आरंभ होती है, जिसका अर्थ है परमेश्वर ने उन्हें बुलाया। परमेश्वर की उपस्थिति अब तंबू में है और वहां से परमेश्वर मूसा को बुलाकर उसे सारे नियम, कायदे और वाचा सिखाते हैं। दोस्तों, इस पुस्तक का मुख्य विषय प्रायश्चित और यहोवा के लिए पवित्रता है। साथ ही दोस्तों, हमारी रीति के अनुसार हम आज के अध्ययन पर आधारित प्रश्नोत्तरी भी जारी रखेंगे, जिसके उत्तर आप हमें 24 घंटों के अंदर दिए गए नंबर पर कृपा करके भेज दें। तो आइए दोस्तों, बलिदानों से भरपूर इस पुस्तक को आरंभ करते हैं।
लय व्यवस्था आराधना की पुस्तक है और बलिदान, पर्व, रीति रिवाज, उपासना पद्धति, आदेश, धोना, दीक्षांत समारोह, पवित्र दिन, अवलोकन, परिस्थिति, शर्तें और चेतावनियों से भरी हैं। ये सारी बातें दी गई हैं आत्मिक सच्चाई को सिखाने के लिए। पौलुस पहला कुरिन्थियों की पत्री दस अध्याय उसके ग्यारह पद में लिखता है, परंतु ये सब बातें जो उन पर पड़ी दृष्टांत की रीति पर थी और वे हमारी चेतावनी के लिए भी जो जगत के अंतिम समय में रहते हुए लिखी गई हैं। आगे पहला कुरिन्थियों दस अध्याय के छः पद में कहता है, ये बातें हमारे लिए दृष्टांत ठहरी हैं। तब रोमियो के पत्री पंद्रह अध्याय उसके चार पद में कहते हैं, जितनी बातें पहले से लिखी गई वे हमारे ही शिक्षा के लिए लिखी गई हैं कि हम धीरज और पवित्र शास्त्र की शांति के द्वारा आशा रखें। प्रियो, आज हमारे लिए भी लय व्यवस्था की पुस्तक में कुछ अद्भुत आदेश हैं, क्योंकि वो मसीह को बहुत ही महत्वपूर्ण रीति से प्रकट करते हैं। मूसा की तीसरी पुस्तक की प्रस्तावना में टिंडल ने कहा, यद्यपि बलिदान और धर्मानुष्ठान कोई आधार या नींव नहीं हो सकते हैं जिन पर इसे बनाया जाए, यद्यपि हम उसके साथ कुछ भी प्रमाणित नहीं कर सकते हैं, फिर भी जब हमने एक बार मसीह को और उसके रहस्यों को पा लिया है, तब हम उसके अलंकारों को ले सकते हैं। कहने का मतलब है कि उसके दृष्टांत सादृश्य और उदाहरण जो मसीह को और परमेश्वर की सत्यता को खोलता है, जो मसीह में छिपी है, उसे प्रकट करता है। यहाँ तक कि उसका फुर्तीलापन जो उसे जीवित और समझदार घोषित करता है, जो संसार के सभी शब्दों से बढ़कर है। मेरे प्रियो, आज उपासना हमारे लिए धर्म विधि या एक विशिष्ट स्थान नहीं है। आपको याद होगा कि इजरायली लोग धर्मानुष्ठान और धर्म विधि को मान रहे थे, परंतु यीशु मसीह ने कुएँ पर सामरी स्त्री से कहा, यूहन्ना रचित सुसमाचार चार अध्याय के इक्कीस पद में, हे नारी, मेरी बात की प्रतीति कर कि वह समय आता है कि तुम न तो इस पहाड़ पर पिता का भजन करोगे, न यरूशलेम में। बाईस पद में लिखा है, तुम जिसे नहीं जानते उसका भजन करते हो और हम जिसे जानते हैं उसका भजन करते हैं, क्योंकि उद्धार यहूदियों में से है। परंतु वह समय आता है, वरन अब भी है, जिसमें सच्चे भक्त पिता का भजन आत्मा और सच्चाई से करेंगे, क्योंकि पिता अपने लिए ऐसे ही भजन करने वालों को ढूंढता है। परमेश्वर आत्मा है और अवश्य है कि उसके भजन करने वाले आत्मा और सच्चाई से भजन करें। मेरे प्रियो, अब हम आगे बढ़ते हुए देखेंगे इस पुस्तक के मुख्य विषय को। इस पुस्तक का मुख्य विषय यहोवा के लिए पवित्रता है और इस पुस्तक का संदेश भी दो तरफा है। पहला हम देखेंगे, लैव्यव्यवस्था की पुस्तक सिखाती है कि परमेश्वर के पास जाने का मार्ग बलिदान के द्वारा होता है। इस पुस्तक में प्रायश्चित शब्द 45 बार आया है। प्रायश्चित का अर्थ है ढकना। मेरे प्रियो, बैल और बकरों का लहू हमारे पापों को मिटा नहीं सका, परंतु यह पाप को ढांके रहा जब तक मसीह सब पापों को दूर करने के लिए नहीं आया। इसी बात को पौलुस रोमियो के पत्र तीन अध्याय के 25 पद में कहता है, उसे परमेश्वर ने उसके लहू के कारण एक ऐसा प्रायश्चित ठहराया जो विश्वास करने से कार्यकारी होता है कि जो पाप पहले किए गए और जिन पर परमेश्वर ने अपनी सहनशीलता के कारण ध्यान नहीं दिया, उनके विषय में वह अपनी धार्मिकता प्रकट करे। मेरे प्रियो, पाप जो भूतकाल है वो पीछे पुराने नियम की पुस्तक में है। आप ध्यान दें कि परमेश्वर ने बैल और बकरों के लहू को पाप के लिए अंतिम मूल्य के रूप में स्वीकार नहीं किया, परंतु उसे उस लहू के बहाए जाने की आवश्यकता थी। यह मसीह यीशु के आने तक पापों को ढांकने के लिए एक प्रायश्चित था।
दूसरे शब्दों में कहें कि परमेश्वर ने पुराने नियम के लोगों को उधारी से बचाया। प्रियो, लैव्यव्यवस्था की पुस्तक में एक मुख्य पद है जो प्रायश्चित के विषय में बताता है। वह लैव्यव्यवस्था की पुस्तक सत्रह अध्याय उसके ग्यारह पद में मिलता है, जहाँ पर लिखा है, क्योंकि शरीर का प्राण लहू में रहता है और उसको मैंने तुम लोगों को वेदी पर चढ़ाने के लिए दिया है कि तुम्हारे प्राणों के लिए प्रायश्चित किया जाए, क्योंकि प्राण के कारण लहू ही से प्रायश्चित होता है। परमेश्वर तक पहुंचने के लिए बलिदान एक मार्ग है। लहू बहाए बिना पापों से कोई भी छुटकारा नहीं है। दूसरी बात हम देखते हैं, लय व्यवस्था हमें सिखाती है कि परमेश्वर के साथ चलना अर्थात पवित्रीकरण के द्वारा है। इस पुस्तक में पवित्रता शब्द सतासी बार मिलता है। हम लय व्यवस्था की पुस्तक 20 अध्याय के 26 पद में पढ़ते हैं, लिखा है, और तुम मेरे लिए पवित्र बने रहना, क्योंकि मैं यहोवा स्वयं पवित्र हूँ, और मैंने तुमको और देशों के लोगों से इसलिए अलग किया है कि तुम निरंतर मेरे ही बने रहो। परमेश्वर ने अपने लोगों के जीवन से संबंधित हर बात के लिए भोजन, सामाजिक जीवन को चलाने के लिए कठोर नियम दिए, जिसमें उसके लोगों के जीवन के प्रतिदिन के विवरण, इन व्यवस्थाओं का एक महान आत्मिक अर्थ आज उसके लोगों के लिए है। और मैं सोचता हूँ कि इसी कारण से हमें लय व्यवस्था की पुस्तक का अवश्य ही अध्ययन करना चाहिए। आप देखें कि आज एक पापी व्यक्ति प्रभु यीशु के बहाए गए लहू के द्वारा परमेश्वर तक निश्चित पहुंच सकता है। इब्रानियों के पत्री का लेखक इस प्रकार से लिखता है, इब्रानियों के पत्री नौ अध्याय उसके 25 और 26 पद में, यह नहीं कि वह अपने आप को बार बार चढ़ाए जैसा कि महायाजक प्रतिवर्ष दूसरे का लहू लिए पवित्र स्थान में प्रवेश किया करता है, नहीं तो जगत की उत्पत्ति से लेकर उसको बार बार दुख उठाना पड़ता, पर अब युग के अंत में वह एक बार प्रकट हुआ ताकि अपने को बलिदान के द्वारा पाप को दूर कर दे। वे जो मसीह यीशु के लहू के द्वारा छुड़ाए गए हैं, आवश्यक है कि वे पवित्र जीवन जिएं। यदि वे आनंद प्राप्त करना चाहते हैं या आनंद प्राप्त करना और परमेश्वर की उपासना करना चाहते हैं, तब इब्रानियों के पत्र तेरह अध्याय उसके बीस और इक्कीस पद में लिखा है, अब शांतिदाता परमेश्वर जो हमारे प्रभु यीशु को, जो भेड़ों का महान रखवाला है, सनातन वाचा के लहू के गुण से मरे हुओं में से जिलाकर ले आया।
तुम्हें हर एक भली बात में सिद्ध करे, जिससे तुम उसकी इच्छा पूरी करो और जो कुछ उसको भाता है उसे यीशु मसीह के द्वारा हम में उत्पन्न करे, जिसकी बड़ाई युगानुयुग होती रहे। आमीन। अब हमें देखना है कि लैव्यव्यवस्था की पुस्तक एक विशिष्ट पुस्तक है, जैसे कि हम उसके विषय में नए नियम के प्रकाश में देखते हैं। यह पुस्तक अधिकतर मसीहों के लिए नीरस पुस्तक है और इसलिए बहुत से लोग इसे पढ़ना या इसका अध्ययन करना पसंद नहीं करते हैं। फिर भी यह एक विशिष्ट और असाधारण पुस्तक है। पहली बात हम देखते हैं, पांच बलिदान जो इस पुस्तक को खोलते हैं वे स्पष्ट रूप से प्रभु यीशु मसीह को दर्शाते हैं। वे उसके व्यक्तित्व को गहराई से और उसके मृत्यु को विस्तृत रूप में दर्शाते हैं। हम इसे लैव्यव्यवस्था की पुस्तक एक अध्याय के सात पद में देख सकते हैं। दूसरी बात है, याजकों का पवित्रीकरण प्रकट करता है कि हमारी सोच कितनी हल्की और अपर्याप्त है मसीही पवित्रीकरण के लिए। अध्याय आठ से दस में हम देखते हैं। तीसरी बात है, पवित्र परमेश्वर ने अपने लोगों के लिए भोजन का प्रबंध किया। वह पौष्टिक और आरोग्यदायक था, जिसमें हमारे आत्मा के लिए भी बहुत अधिक आत्मिक भोजन है, जिसे हम अध्याय ग्यारह में पाते हैं। चौथी बात है, मातृत्व पर विशेष ध्यान दिया गया है और महिलाओं के विषय संबंधी परमेश्वर के विचार का बहुत अच्छा उदाहरण है। इसे हम अध्याय बारह में पाते हैं। और पांचवी बात है, इस पुस्तक के केंद्र स्थान पर आराधना है, जो हमारे ध्यान की मांग करती है, जिसमें कोढ़ को और उसके इलाज को महत्व दिया गया है। प्रश्न है कि क्यों यहाँ पर कोढ़ के लिए विस्तृत भाग दिया गया है, जिन्हें वचन के आंतरिक भाग को समझने के लिए अनुग्रह दिया गया है। उन्होंने पाया है कि यह कोढ़ एक प्रकार का पाप है और यह मनुष्य के संबंध को परमेश्वर के साथ अपवित्र कर रहा है। कोढ़ी का शुद्ध होना प्रभु यीशु में मरना और पुनः जीवित हो उठने को दर्शाता है, जो सबसे अधिक असाधारण बलिदान है, जो दो चिड़ियों का होता है। अध्याय तेरह से पंद्रह में हम इसे पाते हैं। मेरे प्रियो, यदि आप और मैं इस संसार के दूषण से बचना चाहते हैं तो मुझे और आपको यीशु मसीह की मृत्यु और पुनरुत्थान के बारे में जानना आवश्यक है और इसे अपने जीवन में लागू करना है। छठवीं बात हम देखते हैं, प्रायश्चित का महान दिन एक पूर्ण रूप चित्र को दर्शाता है जो मसीह का बलिदान है। अध्याय सोलह में हम इसे पाते हैं।
सातवीं बात, तंबू में होम वेदी के महत्व की विशेषता मसीह के क्रूस का महत्वपूर्ण अभिलक्षण है। अध्याय सत्रह में हम इसे पाते हैं। और आठवीं बात, इस पुस्तक में निर्देश के विषय में अधिक जोर दिया गया है, जो परमेश्वर के लोगों के प्रतिदिन के जीवन के समय का विवरण करने जैसा प्रतीत होता है, जो यह प्रकट करता है कि परमेश्वर किस तरह निर्दिष्ट करता है कि मानव परिवार उसके साथ शामिल हो सके। अध्याय 18 से 22 में हम पाते हैं। परमेश्वर चाहते हैं कि वह आपके कार्यों में, परिवार में और आपके सामाजिक जीवन में शामिल हो। आइए हम सब सचेत हो जाएं, ऐसा न हो कि हम उसे अपने जीवन से बाहर ही बंद कर दें। नौवीं बात हम देखते हैं, पर्वों की सूची। परमेश्वर की भविष्य सूचक कार्यक्रम की एक कार्य सूची को सजाता है जो सब समय के लिए है। अध्याय तेईस में हम इसे पाते हैं। और दसवीं बात है व्यवस्था अर्थात कानून जो फलस्तीन की भूमि में शासन कर रही है या चला रही है, वो इतिहास की यथार्थता की व्याख्या है और भविष्य की विशिष्टता में अंतर्दृष्टि है। प्रियो, इस पुस्तक में कई भविष्यवाणियां हैं। इसराइल राष्ट्र और प्रतिज्ञा किया हुआ देश यहाँ से लेकर अनंत काल तक एक साथ गूंथे हुए हैं और अंतर्ग्रंथि अर्थात बुने हुए हैं। अध्याय 24 और 25 में हम इसे देखते हैं। बाइबल की पहली तीन पुस्तकों के संबंध में हम देखें, हम उत्पत्ति में मनुष्य के विनाश को देखते हैं और हम निर्गमन में मनुष्य के छुटकारे को देखते हैं और तब लैव्यव्यवस्था की पुस्तक में हम मनुष्य को परमेश्वर की आराधना करते हुए देखते हैं। हम भी निर्गमन और लैव्यव्यवस्था के बीच तुलना और विषमता को देख सकते हैं, अर्थात हम इसे कर सकते हैं। हम निर्गमन की पुस्तक में क्षमा के प्रस्ताव को देखते हैं और लैव्यव्यवस्था की पुस्तक में पवित्रता के प्रस्ताव को देखते हैं। निर्गमन की पुस्तक में परमेश्वर मनुष्य से संपर्क करते हैं, परंतु लैव्यव्यवस्था की पुस्तक में मनुष्य परमेश्वर के सम्मुख आता है। निर्गमन की पुस्तक में मसीह उद्धार करता है और लैव्यव्यवस्था की पुस्तक में वह शुद्ध करने वाला है। निर्गमन में मनुष्य का अपराध प्रमुख है और लैव्यव्यवस्था की पुस्तक में अपवित्रता प्रमुख है। निर्गमन की पुस्तक में परमेश्वर पर्वत से होकर बातें करते हैं और लैव्यव्यवस्था की पुस्तक में वह तंबू में होकर बातें करते हैं। निर्गमन में मनुष्य को परमेश्वर के निकट रहने के लिए रखा गया और लाया गया है और परमेश्वर के निकट रखा गया है। प्रियो, अब हम इस पुस्तक की रूपरेखा को देखेंगे जो इस प्रकार हैं। पहला, पांच बलिदान और उनकी व्यवस्था अर्थात विधि।
क, सुगंधदायक सुगंध वाला बलिदान, मसीह का व्यक्तित्व। पहला, होम बलि, अग्नि बलि, मसीह हमारे बदले में, अध्याय एक। दूसरा, अन्न बलि, मसीह के प्रेम की सुंदरता, अध्याय दो। तीसरा, मेल बलि, मसीह हमारी शांति, मेल, अध्याय तीन। ख, सुगंध रहित सुगंध वाला बलिदान, क्रूस पर मसीह के कार्य। पहला, पाप बलि, पाप एक स्वभाव के जैसे होना, अध्याय चार। दूसरा, दोष बलि, पाप एक कार्य के जैसे, अध्याय पाँच। ग, बलि की विधि, अध्याय छः और सात में है। दूसरे भाग में जाते हैं। याजक सभी विश्वासी याजक हैं। क, याजकों का संस्कार, अध्याय आठ में। ख, याजकों का सेवा कार्य, अध्याय नौ में। ग, याजकों पर रोक, अबीहू और नबात की मृत्यु, अध्याय दस में है। तीसरा मुख्य भाग देखेंगे, प्रतिदिन के जीवन में पवित्रता। परमेश्वर अपने संतानों के आचरण का ध्यान रखते हैं। क, परमेश्वर के लोगों का भोजन, अध्याय ग्यारह में। ख, परमेश्वर की संतानों की संतान, अध्याय बारह। ग, कोढ़ी का शुद्ध किया जाना, अध्याय तेरह और चौदह में। घ, बहने वाले स्राव से शुद्धिकरण, अध्याय पंद्रह। अंग, प्रायश्चित का महान दिन, अध्याय सोलह में। च, बलि का स्थान, लहू का महत्व, अध्याय सत्रह में। छ, जीवन की परिस्थितियों में आज्ञाओं का लागू करना। और इसके अंदर हम तीन मुख्य बातों को देखेंगे। पहला, अनैतिकता का खंडन किया गया, सातवीं आज्ञा का विस्तार है, अध्याय अठारह में हम पाते हैं। दूसरा है सामाजिक पाप, आज्ञा का उपयोग करना, अध्याय उन्नीस में है। आज्ञाओं का उल्लंघन करने की सजा, अध्याय बीस में। ज, याजकों के व्यक्तिगत पवित्रता की व्यवस्था, अध्याय इक्कीस और बाईस पद में है। और हम चौथी मुख्य बात में आते हैं, पवित्र विश्राम दिन, अध्याय तेईस में है। और पांचवा, प्रतिज्ञा की हुई भूमि के लिए विधि और भविष्यवाणियाँ, इसके अंदर तीन और मुख्य बातों को देखेंगे। क, दीवट रोटी और ईश निंदक के लिए मृत्यु की सजा, अध्याय चौबीस।
ख, सातवां वर्ष जुबली का वर्ष और छुड़ाने वाले रिश्तेदार की विधि, अध्याय 25। ग, भूमि में आशीष के लिए शर्तें, एक भविष्य सूचक इतिहास, अध्याय 26। छठवां, मन्नत से संबंधित समर्पण और भक्ति, अध्याय 27। प्रियो, यहाँ पर विषय सूची समाप्त होती है और अब हम अध्याय एक से अपने अध्ययन को आरंभ करेंगे। हम अध्याय एक में सबसे पहले इन विषयों को देखेंगे। विषय है अग्निबलि, होम बलि। मनुष्य की जानकारी में यह सबसे प्राचीन भेंट बलिदान है। हाबिल, नूह और अब्राहम ने भी भेंट बलि चढ़ाई थी। चूँकि ये सभी भेंट बलि पीतल की वेदी पर चढ़ाई जाती थी, इसलिए पीतल वेदी को भी अग्निवेदी की संज्ञा दी गई। इस बलिदान के द्वारा ही इसे यह नाम प्राप्त हुआ। इसकी प्राथमिकता और प्रमुखता के कारण ही इसे पांच भेंट बलियों में सर्वश्रेष्ठ स्थान प्राप्त हुआ है। यह भेंट बलि प्रभु यीशु की मृत्यु तथा उसके गहन चरित्र का अद्भुत चित्रण है। इस भेंट बलि के गूढ़ रहस्य को समझना मनुष्य की समझ से परे है, क्योंकि इसमें मसीह का वह चित्रण है जैसा परमेश्वर उसे देखता है, दर्शाया गया है। निसंदेह हम वैसा नहीं देख सकते जैसा वह देखता है। यहाँ वह गुप्त रहस्य छिपा है जिसे केवल पवित्र आत्मा हम पर प्रकट कर सकता है। प्रियो, अग्नि बलि हम पर मसीह के चरित्र को उजागर करती है जो हमारे बदले बलिदान हुआ। पौलुस प्रेरित इस प्रकार से इसे इफिसियों के पत्र पाँच अध्याय के दो पद में प्रकट करते हैं, और प्रेम में चलो जैसे मसीह ने भी तुमसे प्रेम किया और हमारे लिए अपने आप को सुखदायक सुगंध के लिए परमेश्वर के आगे भेंट करके बलिदान कर दिया। अब हम इस अध्याय को देखेंगे जो इस प्रकार से हैं। इसकी रूपरेखा इस प्रकार है। सुखदायक सुगंध में भेंट, मसीह का व्यक्तित्व, अध्याय एक से तीन। अग्नि बलि, मसीह हमारे बदले में बलिदान हुआ, अध्याय एक में। क, अग्नि बलि के लिए नियम, पद एक से चार में। ख, अग्नि बलि के रीति विधि, पद पाँच से सोलह में। ग, अग्नि भेंट बलि के कारण, पद सत्रह में। घ, अग्नि बलि का विधान, अध्याय छः आठ से तेरह पद में। अब हम देखेंगे भेंट तथा बलि संबंधित नियम। लैव्यव्यवस्था की पुस्तक एक अध्याय उसके एक पद में लिखा है, यहोवा ने मिलाप वाले तंबू में से मूसा को बुलाकर उससे कहा।
परमेश्वर ने मूसा को मिलाप वाले तंबू से बाहर बुलाकर कहा, अब वह बिजली एवं बादलों के गर्जन के बीच सीनै पर्वत की चोटी से बात नहीं कर रहे हैं, जैसा कि वे उस आज्ञाओं को जो देने के समय कर रहे थे। वे मूसा को मिलाप वाले तंबू में मेल मिलाप के साथ बुलाते हैं। प्रभु ने मूसा को पुकारा। उसकी बुलाहट उनके लिए है जो उसकी आवाज़ सुनेंगे। यही बात महत्वपूर्ण भी है। जी हाँ, आज परमेश्वर मनुष्यों को बुला रहे हैं, उनसे मेल मिलाप कर लें। कलीसिया बुलाए गए लोगों की देह है और चुने हुए हैं क्योंकि वे बुलाए गए हैं। यहूदी तो चिन्ह चाहते हैं और यूनानी ज्ञान की खोज में है, परंतु हम तो उस क्रूस पर चढ़ाए हुए मसीह का प्रचार करते हैं जो यहूदियों के निकट ठोकर का कारण और अन्य जातियों के निकट मूर्खता है। परंतु जो बुलाए हुए हैं, क्या यहूदी क्या यूनानी, उनके निकट मसीह परमेश्वर की सामर्थ और परमेश्वर का ज्ञान है। इसे हम पहला कुरिन्थियों एक अध्याय उसके 22 से 24 पद में पाते हैं। मेरे प्रियो, बुलाए गए का अर्थ यह कदापि नहीं है कि उन्होंने केवल पुकार सुनी, परंतु सुनने के साथ साथ उन्होंने प्रत्युत्तर भी दिया। अब मैं आपसे यही प्रश्न पूछना चाहता हूँ, क्या आपने उसकी पुकार को सुनकर प्रत्युत्तर दिया? हम लैव्यव्यवस्था की पुस्तक एक अध्याय उसके दो पद में इस प्रकार से पढ़ते हैं, इस्राएलियों से कह कि तुम में से यदि कोई मनुष्य यहोवा के लिए पशु का चढ़ावा चढ़ाए तो उसका बलि पशु गाय बैलों व भेड़ बकरियों में से एक हो। यदि कोई मनुष्य, यहाँ पर इसका अर्थ है जो कोई भी व्यक्ति उसके पास आए।
प्रिय दोस्तों, लैव्यव्यवस्था की पुस्तक को आरंभ करते ही हम पाते हैं कि हम सब परमेश्वर के द्वारा बुलाए गए लोग हैं। इस बुलाहट की दो मुख्य शर्तें हैं। पहली, बलिदान के द्वारा ही परमेश्वर के पास हम आ सकते हैं, और दूसरा, पवित्रता में जीवन व्यतीत करना, जिसके लिए परमेश्वर ने हमें बुलाया है। दोस्तों, यह पुस्तक भले ही पुराने नियम की पुस्तक है, पर तंबू के स्थापन के उपरांत परमेश्वर के द्वारा नए नियम की कलीसिया से सीधे हमें जोड़ती है। कलीसिया जो कि इब्रानी भाषा के इक्लेशिया शब्द से निकला है, जिसका अर्थ है बुलाए गए लोगों का समूह। यद्यपि हम कलीसिया का आरंभ पेंतिकुस्त के दिन पाते हैं, जो कि प्रेरितों के कार्य उसके दूसरे अध्याय के पहली तेरह आयतों में हमें मिलता है। वहां पर हम पाते हैं कि परमेश्वर की योजना के अभिप्राय को हम आरंभ ही से देख पाते हैं और इस बात को हम समझ सकते हैं। यह इस बात को पूर्ण रूप से प्रकट करता है कि परमेश्वर अपनी योजना में आरंभ से ही स्पष्ट और साफ थे।
परमेश्वर ने उद्धार के मार्ग को स्थापित करने के लिए भले ही अब्राहम के वंश को चुना और हमारे मुक्तिदाता को इस संसार में भेजा, पर यह बुलाहट सभी मनुष्यों के लिए है, आपके लिए है। पवित्र ठहराए जाने के द्वारा हम कलीसिया में जोड़े जाते हैं और अब हमारी यह आवश्यकता है कि हम पवित्रता में जीवन व्यतीत करें। मनुष्य के जीवन का मूलभूत लक्ष्य यही है कि हम पापों की क्षमा प्राप्त कर अपने वास्तविक स्वरूप में आएं, जिसके बिना हम परमेश्वर से मेल नहीं कर सकते। दोस्तों, आशा है आज के अध्ययन के द्वारा आपने अनेक आशीषों को प्राप्त किया होगा। आइए अब हम आज के अध्ययन पर आधारित प्रश्न को सुन लेते हैं।
प्रश्न क्रमांक एक, लैव्यव्यवस्था की पुस्तक डैश के लिए एक महान पुस्तक है। ए अध्ययन, बी आराधना, सी शिक्षा, डी याजकों। प्रश्न क्रमांक दो, निर्गमन की पुस्तक में मसीह उद्धार करता है और लैव्यव्यवस्था की पुस्तक में डैश करने वाला है। ए शुद्ध, बी चंगा, सी दंडित, डी उद्धार। उत्तर के लिए आप अपना नाम, पता, प्रश्नोत्तर क्रमांक और अपने विकल्प के साथ स्क्रीन पर अंकित किए गए तरीके से लिखकर एसएमएस या व्हाट्सएप के माध्यम से nine one nine eight two one zero zero one eight पर हमें 24 घंटे के अंदर भेज दें।